नमस्कार, कक्षा 6 एक्सरसाइज 3.3 क्वेश्चन नंबर 5 हम कर रहे हैं, जिसमें हमें ब्लैंक स्पेस में छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा डिजिट लिखना है ताकि यह नंबर 3 से डिविजिबल हो। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम सम ऑफ डिजिट्स निकाल लेते हैं, जितने हमें डिजिट्स पता हैं। यह है 4 + 7 + 6 + 5 प्लस डैश, ये नहीं पता, बाकी दो है। 7 और 4 11, 11 और 6 17, 17 5 22, 22 और 2 24। तो सबसे पहले तो देखिए कि क्या 24 3 के पहाड़े में आता है? हाँ, बिल्कुल आता है। ठीक है बच्चों, तो सबसे छोटा डिजिट क्या हो सकता है ताकि यह संख्या 3 के पहाड़े में आए? तो देखो, सबसे छोटा डिजिट होते हैं 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9। क्योंकि यह सम पहले ही 24 है, 3 के पहाड़े में आता है, इसलिए सबसे छोटा डिजिट होगा 0। यहाँ 0 भरने से भी जो सम ऑफ डिजिट्स है वो 24 ही रहेगा और वो 3 के पहाड़े में आता है, इसलिए स्मॉलेस्ट डिजिट होगा 0, जो यहाँ लिखने से यह पूरा नंबर 3 के पहाड़े में आएगा। और यदि हम लार्जेस्ट डिजिट की बात करें तो देखिए अभी हमारे पास जो सम आ रहा है वो आ रहा है 24। सबसे बड़ा जो डिजिट होता है वो होता है 9। तो देखते हैं ये प्लस करके क्या 3 के पहाड़े में आएगा। 9 4 3 13, हासिल आया 1 2 और 1 3, 33। 33 आता है 3 के पहाड़े में, 11 3 33। इसका मतलब यदि हम डिजिट 9 ले लें यहाँ पर तो उसका जो सम होगा वो 33 हो जाएगा और वो 3 के पहाड़े में आता है। तो हमें सबसे बड़ा डिजिट लेना है, इसीलिए हम 9 ही लेंगे। तो हमसे पूछा गया था स्मॉलेस्ट डिजिट कौन सा होगा और लार्जेस्ट डिजिट कौन सा होगा। तो सम ऑफ डिजिट 24 था, इसलिए स्मॉलेस्ट डिजिट है 0, ताकि 24 में 0 ही प्लस रहे तो 24 रहे, वो 3 के पहाड़े में आता है। और सबसे बड़ा डिजिट होगा 9, क्योंकि 24 में 9 प्लस करने से 33 बनता है, जो कि 3 के पहाड़े में आता है। तो स्मॉलेस्ट डिजिट और लार्जेस्ट डिजिट हमें निकालना था, वो हमने निकाल दिया है। आशा करता हूँ ये प्रश्न, ये वीडियो आपको समझ आया होगा। यदि समझ आया हो तो हमारे वीडियो को बच्चों लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।